साखी सिरीगुरु नानक देग जी पानी का चश्मा पैदा करना भगतु सिख जो के टिल्ले की पहाडी के नीचे बैठा था उसने गुरु जी से प्रार्थना की कि यहाँ पानी की बहुत कमी है पर आपकी कृपा से यह मुसीबत की घड़ी टल सकती है गुरु जी ने उसकी विनम्र प्रार्थना को सुविकार करते हुए एक पत्थर उठा कर पानी का प्रवाह जारी कर दिया पानी का यह चश्मा आज तक चल रहा है और अब इसके पास ही एक सरोवर और गुर्द्वारा बना हुआ है